क्वेश्चन नंबर 75 है अपने सामने, इसमें क्या दिया, द एरिया ऑफ parallelogram 1250 सेंटीमीटर इसको दिया। रेशो बताना है अपन को, क्या रेशो गिवन है लेंथ ऑफ एडजेसेंट साइड का। ठीक है, देखो parallelogram बनाओ सबसे पहले तो ये होगा parallelogram. ठीक है, parallelogram हो गया, ये क्या होगा, इसकी लेंथ हो गई, और ये लार्जर साइड भी मान ली अपन ने 8 यूनिट हो गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये मान ली अपन ने क्या है, ब्रेथ, और ये स्मॉलर साइड हो जाएगी 5 यूनिट हो जाएगी, ये 8 यूनिट, ये 5 यूनिट। अब देखो लार्जर साइड के बीच में, बीच की दूरी क्या हो जाएगी, ये हाइट हो जाएगी। इसको मान लिया अपन ने एच वन, जो कि अपन को क्वेश्चन में गिवन है कितनी, 30। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। स्मॉलर साइड के बीच की दूरी यहाँ से यहाँ से परपेंडिकुलर डाला, ये जाएगा, ये हो जाएगी कितनी, एच टू, जो अपन को निकालनी है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसके एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलो सर इसके एरिया का फॉर्मूला होता है लंबाई गुणित हाइट। ठीक है, ये होता है एरिया का फॉर्मूला। तो पहले वाली लंबाई अगर अपन एल माने तो हाइट इस पर कौन सी है, तो एच वन है। और अगर अपन ब्रेथ से निकालना चाहें तो ब्रेथ से भी निकाल सकते हैं, हाइट एच टू लेनी पड़ेगी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो एल अपॉन बी अगर अपन निकालें तो ये क्या आ जाएगा, H two upon H one, और एल अपॉन बी अपन को गिवन है, एल अपॉन बी अपन को क्या गिवन है, पाँच अपॉन आठ, पाँच अपॉन आठ नहीं आठ अपॉन पाँच हो गया, क्योंकि अपन ने एल को 5 माना है, एल को अपन ने बड़ा माना है, तो बड़ी वाली साइड क्या हो जाएगी, 8 यूनिट हो जाएगी, तो ये हो जाएगा आठ अपॉन पाँच। ठीक है, अब ध्यान से देखो, बड़ी वाली साइड के बीच की दूरी एच वन थर्टी अपन को गिवन है, एच वन की वैल्यू गिवन है अपन को 30, मतलब 5 यूनिट की वैल्यू 30 गिवन है। कितने टाइम, 6 टाइम, तो इसकी कितनी हो जाएगी, इसकी भी 6 टाइम हो जाएगी, तो ये कितनी हो जाएगी, आठ छः अड़तालीस, मतलब जो अपन को निकालना था एच टू वो क्या हो जाएगी, 48 सेंटीमीटर। ठीक है।